शीज़ान खान शीज़ान खान का नाम सुनते ही अगर सबसे पहले किसी का नाम आपके दिमाग में आता होगा तो वो है तुनिशा शर्मा। जी हाँ, शीज़ान खान और तुनिशा शर्मा का जो नाम है वो काफ़ी कंट्रोवर्शियल रह चुका है। इन दिनों छः महीने की अगर मैं बात करूं तो जब अली बाबा एक दास्तान काबुल सीरियल आया था तो तब लोगों ने इन्हें इतना पसंद किया था, लेकिन एक ऐसी ट्रेजेडी इनके सेट पर हुई जहां पर तुनिशा ने जो है कि आत्महत्या कर कर अपनी जान जो है ख़त्म कर ली। जी हाँ, वो भी उसी सीरियल के सेट पर जहां उन्हें बेहद ही बहुत ज़्यादा प्यार ऑडियंस और सेट के मेंबर्स के थ्रू मिल रहा था। बहुत ही पॉपुलर हो चला था ये शो और इनकी जोड़ी जो है वो बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो चुकी थी। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि शीज़ान पर जिस तरीके के इल्ज़ाम लगे, शीज़ान के परिवार पर जिस तरीके से इल्ज़ाम लगे, कहीं ना कहीं शीज़ान और उनका परिवार जो है आज भी ये कहता है कि तुनिशा शर्मा जो है उनके दिल के बेहद ही करीब है, उनके दिल के आ, सबसे एक अहम हिस्सा कहीं ना कहीं उनके फैमिली के मेंबर का बन गई थी जब से वो शीज़ान की लाइफ में आई थी, जब से शीज़ान की लाइफ में दास्तान काबुल एक अली बाबा सीरियल जब से उनकी ज़िंदगी में आया था, जब से शीज़ान और तुनिशा की दोस्ती हुई थी, तब से तुनिशा जो है उनके घर का, उनके दिलों का एक अहम हिस्सा बन गई थी। और जब शीज़ान की ज़िंदगी से तुनिशा ने इस तरीके से एग्ज़िट ली, कहीं ना कहीं मैं कह लूँ जिस तरीके से उन्होंने अपनी दुनिया को ख़त्म कर लिया, तो किस तरीके का एक सदमा या किस तरीके का एक मेंटल पीस कह लूँ कि जिस तरीके से शीज़ान पर वो अटैक किया होगा, क्योंकि जैसे ही ये वाक़या हुआ शीज़ान को जो है गिरफ्तार कर लिया गया था। वो लगभग तीन महीने से ऊपर का समय जो है कि जेल में बिता कर आए थे और उन पर गंभीर आरोप लगे थे कि तुनिशा ने जो ये आत्महत्या की है कहीं ना कहीं उसके पीछे जो है कि मर्डर मिस्ट्री हो सकती है, कहीं ना कहीं आत्महत्या को उकसाने के पीछे शीज़ान का हाथ था। इस तरीके के इल्ज़ाम जो है कि तुनिशा की फैमिली मेम्बर्स, कहीं ना कहीं उनके फ्रेंड्स एक आध जो है उन्होंने शीज़ान पर लगाए थे। लेकिन अब हाल ही में जब शीज़ान खान ने एक इंटरव्यू दिया है और उनसे जब पूछा गया कि आखिर वो दौर, वो किस तरीके का दौर उनकी ज़िंदगी में आया था, क्योंकि कहीं ना कहीं वो ये कहते हैं कि तुनिशा उनके दिलों का एक बहुत अहम हिस्सा है, तो शीज़ान खान ने इस पर बात करते हुए कहा कि जब वो जेल में थे तब तो एक अलग ही तरीके का उनका मेंटल ट्रॉमा चल रहा था, लेकिन जब वो घर से बाहर आए तब भी लगभग सत्तर दिनों के लिए जो है कि वो अपने घर पर सुकून से सो नहीं पाए थे। उन्हें उस भीड़ में भी, उनके घर वालों के भीड़ में भी एक अकेलापन महसूस हो रहा था, एक अजनबी सा फील हो रहा था, क्योंकि जिस तरीके की चीज़ें उनके परिवार वालों के लिए कही गई, जिस तरीके से नेगेटिव लाइट में उनके परिवारों को खींचा गया, चाहे उनकी बहन हो चाहे उनकी मम्मी हो, उन पर इस तरीके के इल्ज़ाम पहले तो आ, उनके परिवार, तुनिशा के परिवार वालों ने लगाया और जिस तरीके की बातें जो मीडिया में आ रही थी, फिर जो तुनिशा के अगर मैं कहीं ना कहीं फैंस कह लूँ जो बहुत ज़्यादा उनसे प्यार करते थे वो, और फिर एक होती है कि सोशल मीडिया ट्रोलिंग जिस तरीके से उनके परिवार के लिए की गई, वो भी एक ऐसे शख्स के लिए जो शायद शीज़ान और उनके परिवार का बेहद ही करीबी हिस्सा रह चुकी है जब वो इन, इस दुनिया में थी। तो शीज़ान खान का ये कहना है कि उनके वजह से कहीं ना कहीं एक गलत इल्ज़ाम, कहीं ना कहीं जिस तरीके से ये पूरा सिनेरियो बैठाया गया, जिस तरीके से ये पूरी सिचुएशन हुई, तो उनको बहुत ही ज़्यादा अकेलापन महसूस होता था, बहुत ही ज़्यादा खालीपन महसूस होता था और बहुत ही ज़्यादा इस तरीके से फील होता था कि आखिर ऐसा क्या हो गया है। उन्होंने काफ़ी उनके मेडिकेशन चले, फिर तब पता चला कि उन्हें पोस्ट ट्रॉमेटिक डिसऑर्डर हो गया है, क्योंकि वो जिस तरीके की चीज़ें सोचते थे, जो उस तीन महीने में कह लूँ मैं, जो उनके साथ जेल में बीती गई, जिस तरीके से कोर्ट के ट्रायल्स, उनसे सवाल, उनसे जवाब, पूरी पूछताछ के दौरान जो एक उनकी लाइफ में दौर आया था वो बेहद ही खतरनाक था, जिसके चलते जब वो बाहर आए वो अपने घर पर अपने आप को आ, सेफ नहीं महसूस करवा पा सकते थे, क्योंकि जिस तरीके से चीज़ें उनके दिमाग में चलती थी, जो चीज़ें वो पढ़ते थे, जो चीज़ें वो अपने परिवार के लिए देखते थे, तो वो काफ़ी ज़्यादा उनके लिए सैड था। तो इस तरीके की जब वो तुनिशा के लिए बातें याद करते हैं तो उनका ये कहना है कि वो तो उनके दिल का करीबी हिस्सा थी और अगर वो इस दुनिया में होती तो शायद जो है कि वो उनके पीछे एक बहुत ही बड़ा बैकबोन साबित होती और उनको हर चीज़ों से बचाती। और आज भी वो उनके दिल में जो उन्होंने उन्हें नाम दिया है टुन्नी, वो जो है कि बेहद ही करीबी है। लोग चाहे जो भी कह ले या जितने भी इल्ज़ाम लग जाए, लेकिन वो अपना सच जानते हैं और उन्हें पूरा भरोसा है जिस तरीके से जो भी कार्रवाई होगी और उसमें जो भी जजमेंट दिया जाएगा, उन्हें पूरा विश्वास है कि वो उनके हक में ही सुनाया जाएगा। लेकिन जो है कि जिस तरीके से उनकी ज़िंदगी एक जो बदल गई है तुनिशा शर्मा के आने के बाद और उनके जाने के बाद, जिस तरीके से उनके परिवार ने भी जो सारी चीज़ें फेस की है वो बेहद ही ज़्यादा उनके लिए सैड है, क्योंकि वो सारी चीज़ें कहीं ना कहीं इन्वॉल्व उसमें है नहीं, उन्हें पता नहीं है कि आखिर ये क्या हो चुका है। लेकिन लोग जो है कि जजमेंट आने के पहले जब अपना जजमेंट सुना देते हैं और उस पर लोग उन्हें जज करते हैं, उन्हें उसी तरीके से देखते हैं। उन्होंने काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी भी कही हैं जो काफ़ी तुनिशा से रिलेटेड है, जो काफ़ी ज़्यादा इस चीज़ों को इन्वॉल्व करती है कि आखिर लोग किस तरीके से जल्दी एक सिचुएशन होने पर और एक स्टेटमेंट आने पर लोगों को जज कर लेते हैं। तो उस तरीके से आपकी लाइफ कितनी चेंज हो जाती है और उसका असर आपके मेंटल हेल्थ पर कितना पड़ता है, ये एक बहुत ज़्यादा गौर करने वाली बात है। तो आपको क्या लगता है जिस तरीके से शीज़ान का ये कहना है उस पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और ऐसी ही खबरों के लिए हमारे चैनल saas bahu aur betiyaan को फॉलो करना ना भूलें।